नमस्कार, आदाब एंड गुड इवनिंग। स्वागत है आप सभी का QNS news में और मैं हूं आंचल मिस्कीन और हर बार की तरह आज फिर मैं आप सभी के सामने हाजिर हुई हूं शाम की न्यूज़ बुलेटिन लेकर। चलिए दोस्तों, खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं। दोस्तों, कुछ समय पहले ही अवंतीपुरा के कवारी गांव रानीपोरा में एनकाउंटर शुरू होने की खबरें आई, जिसमें तीन मिलिटेंट्स के मारे जाने की खबर सामने आई। बारामूला उड़ी में एक गवर्नमेंट मिडिल स्कूल की बिल्डिंग में आग लगी। दोस्तों, वहीं बेमिना में वर्ल्ड बैंक द्वारा funded showroom cum interpretation centre का उद्घाटन हुआ। मनीगाम में हुए सड़क हादसे में जख्मी हुए सत्रह साल के लड़के की हुई मौत। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने फेडरल बैंक में as managing director and chief executive officer के पद पर श्याम श्रीनिवास की रीअपॉइंटमेंट की मंजूरी दी। दोस्तों, केरला में जीका वायरस के 14 केसेस के रिपोर्ट होने के बाद हेल्थ अथॉरिटीज़ ने वहां स्टेट ऑफ अलर्ट डिक्लेयर किया और इस वायरस पे काबू पाने की कोशिश में छः मेंबर की सेंट्रल टीम केरला रवाना हो चुकी है। एक लड़की जो खुदकुशी की कोशिश करने निकली थी, उसे जम्मू कश्मीर Police ने रेस्क्यू किया। उड़ीसा के बौद्ध और कोंडमल बॉर्डर पे सिक्योरिटी फोर्सेस और माओइस्ट के बीच की मुठभेड़ में स्पेशल ऑपरेशंस ग्रुप के दो जवान जख्मी हुए। वहीं इंडोनेशिया के सुलावेसी आइलैंड पे 6.1 मैग्नीट्यूड के अर्थक्वेक के आने की खबर मिली। दोस्तों, ये तो थी आज की खबरें। चलिए अब QNS news के कोविड अपडेट्स भी जान लेते हैं। आज जम्मू कश्मीर में कुल 185 नए पॉजिटिव केसेस दर्ज हुए, जिसमें जम्मू डिवीजन से 74 और कश्मीर डिवीजन से 111 केसेस दर्ज हुए। और वहीं दो डेथ्स रिपोर्ट हुई हैं, जिसमें एक जम्मू डिवीजन से और एक कश्मीर डिवीजन से रिपोर्ट हुई। चलिए दोस्तों, इसी के साथ हम आ पहुंचे हैं हमारे आज के आखिरी सेगमेंट में, जिसमें हम आप सभी के साथ आज दिन से जुड़े इतिहास के पन्ने खंगालते हैं। तो दोस्तों, आज के दिन यानी टेंथ जुलाई 1965 में महिलाओं के लिए पहला एनसीसी कॉलेज ग्वालियर में खुला। वहीं आज ही के दिन 1856 में वाईफाई के जनक अमेरिकी सर्बियाई आविष्कारक निकोला टेस्ला का जन्म हुआ था। तो इसी के साथ आज की QNS की न्यूज़ बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। हम कल फिर हाजिर होंगे ऐसे ही खबरों के साथ। तब तक के लिए आप जुड़े रहिए QNS news के साथ और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।